Hello everyone, this is Shahneela and I welcome to my YouTube channel Study Edushino. कैसे हैं आप सभी लोग? हम लोग पढ़ रहे थे मध्यकाल की कला, ठीक है। मध्यकाल की कला को हम लोगों ने दो पार्ट्स में डिवाइड किया था, पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल। पूर्व मध्यकाल में हम लोगों ने क्या पढ़ी थी? पाल शैली। क्या पढ़ी थी? पाल शैली। पाल शैली को हम लोगों ने दो पार्ट्स में यहाँ पर पढ़ा था। अब जब दो पार्ट्स में पढ़ा था तो जाहिर सी बात है हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा होगा, ठीक है, यानी कि सारी ही चीज़ें हम लोगों ने डिटेल में पढ़ी थी। पाल शैली यहाँ पर हो गई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ सारी ही आपको टेलीग्राम चैनल Study EDUSHINO पे मिल जाती है। सारा टॉपिक जब आपका कंप्लीट हो जाएगा मध्यकाल का तो उसके बाद आपको पीडीएफ वहाँ पर सेंड की जाएगी, ठीक है, और वहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आप वहाँ पर टेलीग्राम में ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको ज्वाइनिंग की कोई भी फीस वगैरह नहीं लगनी है। काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर फीस पूछने लगते हैं, इस वजह से मैं बता रही हूँ, ठीक है। उत्तर मध्यकाल के अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ेंगे, यानी कि मैंने बताया था मध्यकाल को ही क्या कहा जाता है, मध्यकाल को क्या कहा जाता है कला के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो याद रखिएगा पोथियों की कला, ठीक है। पोथियों की कला यहाँ पर हम लोगों ने स्टार्ट की थी, पोथियों की कला, ठीक है। पोथियों की कला यानी कि मध्यकाल। मध्यकाल में हम लोगों ने पूर्व मध्यकाल यहाँ पर किया और यहाँ पर उत्तर मध्यकाल आज हम लोग करेंगे। पूर्व मध्यकाल के अंतर्गत हम लोगों ने पढ़ी थी पाल शैली। पूर्व मध्यकाल के अंतर्गत हम लोगों ने पढ़ी थी पाल शैली और उत्तर मध्यकाल के अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ेंगे, अपभ्रंश शैली यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। अपभ्रंश शैली यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे उत्तर मध्यकाल का यहाँ पर टाइम पीरियड देखेंगे। उत्तर मध्यकाल के टाइम पीरियड की बात करें तो इसका टाइम रहता है एक हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ पचास इसका टाइम पीरियड रहता है। पंद्रह सौ पचास इसका टाइम पीरियड यहाँ पर रहता है। कुछ बुक में सोलह सौ भी दिया होता है, तो इसमें आप कंफ्यूज ना हो। यहाँ पर एडी की बात हो रही है, यानी कि ईस्वी की बात हो रही, ईसा पूर्व की बात नहीं हो रही, ठीक है। एक हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ पचास तक के उत्तर मध्यकाल का यहाँ पर टाइम यहाँ पर रहता है, ठीक है। इसके बाद हम बात करें अपभ्रंश शैली, तो अपभ्रंश शैली का टाइम पीरियड क्या रहेगा, ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर के पंद्रहवीं शताब्दी तक के आपको अपभ्रंश शैली का टाइम पीरियड के रूप में आपको याद रखना है। एग्जाम में उत्तर मध्यकाल का टाइम पूछा जाए तो आपको अलग है और अपभ्रंश शैली का टाइम पूछा जाए तो उसका अलग है। हालांकि उत्तर मध्यकाल के अंतर्गत ही आपकी अपभ्रंश शैली टाइम पीरियड आपका लगभग सेम ही है, लेकिन आपका अलग अलग पूछा जाता है तो अलग अलग आपको याद भी करना है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें उत्तर मध्यकाल की जो पहली शैली है वो कौन सी है, आपकी अपभ्रंश शैली ही है, ठीक है। उत्तर मध्यकाल की, उत्तर मध्यकाल की आपकी जो पहली शैली है वो कौन सी है, अपभ्रंश शैली ही है। हालांकि अपभ्रंश शैली को पहले क्या है, जैन शैली के नाम से भी बुलाया गया है, ठीक है। अलग अलग विद्वान ने अलग अलग तरीके से अपभ्रंश शैली का नामकरण किया है, ठीक है। आगे हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, तो आप लोग कॉमेंट ना करके पहले चीज़ें देख लीजिए, ठीक है। चैट बॉक्स में आप करके, मतलब चैट बॉक्स में अपने क्वेश्चंस ना करके पहले वीडियो को पहले देखिए और लास्ट में आप लोग कमेंट करिएगा, लास्ट में अपनी क्वेरीज, अपने जितने भी डाउट्स हैं आप लिखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर अपभ्रंश शैली क्या है, राजपूत काल तथा सल्तनत काल के अंतर्गत ही पनपी, यानी कि राजपूत काल का जो टाइम है और सल्तनत काल का टाइम है ये इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो इस तरीके लगभग आपका सेम रहता है कि यहाँ पर राजपूत काल सल्तनत काल के अंतर्गत ही क्या है आपको अपभ्रंश शैली यहाँ पर मिलती है। लेकिन यहाँ पर हम आर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, कला के दृष्टिकोण से देख रहे हैं, तो यहाँ पर अपभ्रंश शैली इसको हम कहेंगे किसके अंतर्गत पनपी, राजपूत काल और सल्तनत काल के अंतर्गत ही पनपी थी, ठीक है। हालांकि अपभ्रंश शैली आपके किसमें पाई जाती है, पश्चिमी क्षेत्र में आपके पाई जाती है, ठीक है। इसी वजह से इसका पश्चिमी भारतीय शैली भी कहा जाता है। अभी हम लोग ये भी देखेंगे इस शैली के किन कौन कौन से नाम हैं, क्या विशेषताएं हैं, कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, इनकी इनके पोथी चित्रों को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ताड़पत्र में क्या विशेषता है, कागज़ वाले ग्रंथों में क्या विशेषता है, सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे वन बाई वन, ठीक है। पेशेंस बना के आप पहले क्लास को देखिए। ओके, अपभ्रंश शैली में गिरावट के चिन्ह। अब देखिए अपभ्रंश शैली के जो चित्र हैं वो कैसे हैं, बहुत ज़्यादा उसमें क्या है, नाक जो है चेहरे से बाहर निकली हुई है, ठीक है, और क्या है आँख, एक जो आँख है वो भी आपके गाल के बाहर निकली हुई दिखाई गई है। जो अंग हैं वो कैसे बहुत ही जकड़नुमा अंग जो कैसे हैं, बहुत ही जकड़नुमा अंग यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। तो इसी तरीके से सिम्टम्स आपको किस में मिलते हैं, एलोरा गुफा के जो आपके लास्ट टाइम के जो चित्र हैं और प्लस प्लस आपके सित्तन वासल जो गुफा के या तिरुमलाई जो है यहाँ पर, यहाँ के चित्रों में आपको अपभ्रंश शैली की विशेषता के चित्र यहाँ पर मिल जाते हैं। हालांकि मैंने आपको पाल शैली पढ़ाई थी तो पाल शैली में भी लगभग यही आपकी विशेषता रहती है, लेकिन अपभ्रंश शैली की अपेक्षा, ठीक है, यानी कह सकते हैं पाल शैली की अपेक्षा अपभ्रंश शैली में काफ़ी जो है मानवाकृति मतलब जटिल बनी हुई है, यानी कि कोड़ी तक गुड्डे गुड़िया नुमा बनी हुई, ठीक है। जब मैंने पाल शैली पढ़ाई थी तब भी मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि दोनों में मैंने फ़र्क बताया था। अपभ्रंश शैली क्या है, कुछ ज़्यादा ही मतलब अपभ्रंश है, कुछ ज़्यादा ही ये मतलब विकसित हुई है, कुछ ज़्यादा ही इसके मानवाकृति मतलब ख़राब बने हुए, ख़राब के सेंस में कह सकते हैं, ठीक है, पाल शैली की अपेक्षा। लेकिन लगभग दोनों के जो विशेषता है आपको सेम मिल जाती है, लगभग सेम, लगभग मैंने कहा है सारी चीज़ें तो सेम हो नहीं सकती, वरना फिर एग्जामिनर क्वेश्चन कैसे पूछेगा, ठीक है। इन चित्रों में अपभ्रंश की कुछ विशेषता जैसे चेहरे से के बाहर नाक जो है लंबी आपको मिल जाती है, मैंने अभी बताया। आँख का जो है बाहर होना, एक आंख जो है आपके चेहरे से बाहर निकली हुई, ठीक है। अंगों में कोड़िता, यानी कि अंग जो बने हैं वो कोड़ते हैं, मतलब कोड़नुमा बने हैं, यानी कि रेखाओं में लय, लय नहीं है, जकड़न वाले यहाँ पर अंग प्रत्यंग आपको मिल जाते हैं किसमें, अपभ्रंश शैली में, ठीक है, समझ में आया। तो यही सिम्टम्स आपको एलोरा और सित्तनवासल तिरुमलाई क्षेत्रों में आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। समझ में बात आई? ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर आला उदल की छोटी कचेरी। अब ये आला उदल की छोटी कचेरी है कहाँ, उत्तर प्रदेश राज्य पूछा जाए तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा, और उत्तर प्रदेश में कहाँ, ललितपुर महरौनी से 60 किलोमीटर की दूरी पे ये क्या पड़ता है, आला उदल की छोटी कचेरी पड़ती है, ठीक है। इसमें भी आपको 12वीं सदी के इसके अगर हम चित्र देखें तो वो भी आपको किसकी तरह लगते हैं, अपभ्रंश शैली की तरह लगते हैं। यानी कि आला उदल की छोटी कचेरी में जो बारहवीं सदी के, जो बारहवीं सदी के, जो बारहवीं सेंचुरी के जो चित्र मिले हैं वो किससे मैच खाते हैं? वो अपभ्रंश शैली से मैच खाते हैं। छोटी कचेरी को विष्णु मंदिर भी कहते हैं। छोटी कचेरी को विष्णु मंदिर के भी नाम से पुकारा जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। समझ में बात आई? इसके अलावा इसका जो है यानी कि जो ये आला उदल की छोटी जो कचेरी है, इसका निर्माण किस वंश के शासक ने करवाया? तो किस वंश के शासक ने कराया? यहाँ पर मैं लिखती हूँ चंदेल वंश के शासक ने कराया। किस वंश के शासक ने कराया? चंदेल वंश के शासक ने कराया। किसने कराया? मदन वर्मा। किसने? मदन वर्मा। बहुत अच्छा क्वेश्चन, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप वहां पर गलत करके बिल्कुल ना आइएगा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के ललितपुर महरौनी से 60 किलोमीटर की दूरी पे जो आपकी आला उदल की छोटी कचहरी मिलती है, जिसको विष्णु मंदिर भी कहा जाता है, उसको किस वंश के शासकों ने बनाया? तो चंदेल वंश के शासकों ने बनवाया। और चंदेल वंश के शासकों में कौन सा? यहाँ पर मदन वर्मा को आपको याद रखना है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं चीज़ें हम लोग को कंसेप्ट के साथ हम लोगों ने हम लोगों को पढ़नी है, क्योंकि आपने टीजीटी का एग्जाम दिया होगा, पीजीटी का एग्जाम दिया होगा, तो चीज़ों को घुमा करके पूछा गया, ठीक है। यानी कि आपका देखिए एक पूछा गया था, आ, क्या चीज़ था क्वेश्चन में भूल गई, तो मतलब चीज़ों को क्या कह सकते हैं, बहुत ही घुमा करके पूछा गया है। तो इसी वजह से जैसे कि कौन सा क्वेश्चन था बहुत अजीब सा पूछा गया था, याद ही मुझे नहीं आ रहा, याद आ जाएगा अभी क्लास में तो मैं बता दूंगी, ठीक है। चलिए अपभ्रंश शैली का नामकरण देखते हैं। अपभ्रंश शैली को मैंने कहा कई शैली, कई अलग अलग लोगों ने अलग अलग तरीके से नाम दिया, जैसे कि इसको जैन शैली भी कहा, पश्चिमी पश्चिमी भारतीय शैली भी इसे कहा गया, ठीक, पश्चिमी भारतीय शैली भी कहा गया। इसके अलावा इसे अपभ्रंश तो नाम हो ही गया, ठीक है। तो काफ़ी नामों से यानी कि अपभ्रंश शैली, जैन शैली, पश्चिमी भारतीय शैली, कई नामों से इसको बुलाया गया है, ठीक है। ओके, देखते हैं सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं इसका प्रथम लेख किसने दिया था। तो 1913 में 1913 में प्रथम लेख प्रस्तुत किया गया। किसने किया था? श्री हरमैन ने किया था, ठीक है। तो श्री हरमैन ने अपभ्रंश शैली का प्रथम लेख कब जो है आ, क्या है, देखिए देखिए अपभ्रंश चित्र परिपाटी की खोज का प्रथम लेख 1913 ईस्वी में हरमैन ने दिया था। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे, हरमैन को यहाँ पर निकाल के रखते हैं पहले। हर मैन, हर मैन का मतलब क्या हो गया? प्रत्येक इंसान, ठीक है। हर मैन का मतलब क्या हो गया? प्रत्येक इंसान, ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति। यानी कि कहने का सेंस मेरा ये है, अपभ्रंश शैली के जो चित्र हैं वो आपके कैसे हैं? गुड्डे गुड़ियों नुमा है, ठीक है, गुड्डे गुड़िया नुमा यहाँ पर आपको चित्र मिलते हैं, मानवाकृति मिलती है। यानी कि इसके जो चित्र आपको मिलते हैं अपभ्रंश शैली के, वो गुड्डे गुड़िया नुमा है, जकड़न है, यानी कि बहुत ज़्यादा उसमें लयात्मक चीज़ें नहीं बनी हुई है। तो जब ये गुड्डे गुड़िया बचकानी जो चीज़ें हैं तो वो क्या है, वो हर इंसान उसको क्या है, बना सकता है, ठीक है। तो हर इंसान से, हर व्यक्ति से, हर मैन से आप क्या याद रख सकते हैं? अपभ्रंश शैली याद रख सकते हैं। यानी कि अपभ्रंश शैली के चित्रों को प्रत्येक इंसान, हर मैन, हर व्यक्ति बना सकता है। क्यों? क्योंकि इसके चित्र ही बहुत ज़्यादा सुपीरियर नहीं बने हुए। हालांकि यहाँ पर जकड़न वाली जो चित्र की विशेषता जो है वो आगे चलकर राजस्थानी शैली की एक मेन विशेषता के रूप में आ जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर याद करने का तरीका आपको मैंने बता दिया, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। प्रत्येक इंसान, हर मैन, श्री हर मैन, यानी कि हर का मतलब प्रत्येक, मैन मीन्स आदमी होता है।
ठीक है, तो प्रत्येक आदमी क्या है अपभ्रंश शैली के चित्र बना सकता है। क्यों बना सकता है? अपभ्रंश शैली के चित्र ही बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं बने तो कोई भी उठा के आ, कोई भी उठा के ब्रश कॉपी पेन उठा करके कहीं भी लकीरें खींच करके बना सकता है। ठीक है, समझ में आया? इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। इसके अलावा और लोगों ने भी इसमें लेख दिए, जैसे कि आनंद कुमार स्वामी हो जाएंगे, एन सी मेहता हो जाएंगे, काल खंडालावाला हो जाएंगे, राय कृष्णदास हो जाएंगे, मोती चंद हो जाएंगे, गांगुली हो जाएंगे। अब गांगुली यहाँ पर सौरव गांगुली की बात नहीं हो रही, यहाँ पर पता चले आप जो है अपभ्रंश शैली के बारे में गांगुली सौरव गांगुली से पूछने पहुंच जाए, ठीक है, बिल्कुल नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर कुमार स्वामी, एन सी मेहता, काल खंडालावाला, राय कृष्णदास, मोती चंद और गांगुली को आपको याद रखना है। इन लोगों ने भी लेख दिए हैं, लेकिन इनमें भी सन है, लेकिन आपको जिसमें पूछा जाता है उतना ही याद रखना है। अलग अलग सन आप याद करेंगे तो आपको याद भी नहीं होंगे और ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे और एग्जाम में पूछे भी नहीं जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे हम चलते हैं। अगर हम बात करें अपभ्रंश शैली, अगर हम बात करते हैं अपभ्रंश शैली का उदय कहाँ हुआ, इसका जन्म कहाँ हुआ, तो इसका हुआ था गुजरात में हुआ था। हालांकि आगे चल के ये आपको राजस्थान क्षेत्र में भी देखने को मिलती है, राजस्थान या राजस्थान और मालवा क्षेत्र में भी देखने को मिलती है। ठीक है, लेकिन मुख्य रूप से अगर आपसे पूछा जाए तो आपको गुजरात ही आपको यहाँ पर लगा के आना है। ठीक है, समझ में बात आई। तो जन्म की बात करें तो गुजरात, ये सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो अगर पसंद आ रहा हो, ठीक है, अगर चीज़ें समझ में आ रही तो वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। ओके, जन्म की बात करें तो यहाँ पर गुजरात में इसका जन्म हुआ था। इसके अलावा मैंने बता दिया यहाँ पर राजस्थान में भी आपको ऐसे चित्र मिल जाते हैं, ठीक है, मालवा में मिल जाते हैं, तो इस तरीके से आपको याद रखना। गुजरात, अब देखिए यहाँ पर अलग अलग लोगों ने अलग तरीके से इसका नामकरण दिया। मैंने अभी बताया इसको गुजराती शैली भी कहा जाता है, पश्चिमी भारतीय शैली भी कहा जाता है, Jain shaili भी कहा जाता है और अपभ्रंश शैली भी कहा जाता है। अब गुजराती शैली यानी कि गुजरात में इसका उदय होने की वजह से, गुजरात में इसकी स्टार्टिंग होने की वजह से एनसी मेहता ने इसको क्या कहा, गुजराती शैली कहा। क्या कहा? गुजराती शैली कहा। किसको? अपभ्रंश शैली को। याद रखिएगा, पाल शैली अपभ्रंश शैली को दोनों को मिक्स मत करिएगा, ठीक है, ऐसा नहीं कि आप वहाँ पर मिक्स कर दें तो आपका गड़बड़ हो जाएगा। जैसे कि आपको मैंने बताई थी पाल शैली, पाल शैली कहाँ से स्टार्ट होती है? पश्चिम बंगाल से स्टार्ट होती है, ठीक है, पश्चिम बंगाल में पाल राजाओं का शासन था ना, तो वहाँ से स्टार्ट होती है। जबकि आपकी अपभ्रंश शैली कहाँ से स्टार्ट होती है? गुजरात से स्टार्ट होती है। चीज़ें बहुत समझ के करिएगा, पाल शैली और अपभ्रंश शैली को थोड़ा सा रिलेट करके चीज़ें जब पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। एनसी मेहता ने अपभ्रंश शैली को क्या कहा? गुजराती शैली नाम दिया, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें पश्चिमी भारतीय शैली इसका नाम है, क्योंकि पश्चिम क्षेत्र में पनपने की वजह से गुजरात कहाँ पड़ेगा? पश्चिम में ही तो पड़ता है, यानी कि भारत के पश्चिम क्षेत्र में ही तो गुजरात पड़ता है। तो पश्चिमी भारतीय शैली में, पश्चिमी भारतीय शैली इसका नाम किसने दिया? आनंद कुमार स्वामी और लामा तारानाथ दिया। यानी कि पश्चिमी क्षेत्र में विस्तार होने की वजह से इसको आनंद कुमार स्वामी प्लस लामा तारानाथ ने इसको क्या कहा? पश्चिमी भारतीय शैली का। अब देखिए थोड़ा सा समझिए, थोड़ा सा बैक चलिए, यानी कि पाल शैली में पढ़िए, ठीक है, थोड़ा सा मैं बताती हूँ जिससे कि चीज़ें समझ में आए। देखिए पाल शैली की अगर हम बात करें तो पाल शैली को पूर्वी शैली के नाम से बुलाया जाता है, ठीक है, पूर्वी शैली भी कहा। किसने कहा पूर्वी शैली? मैंने आपको बताया था पूर्वी शैली या नाग शैली भी, ठीक है। पूर्वी शैली किसने नाम दिया था? लामा तारानाथ ने दिया था, तिब्बती इतिहासकार लामा तारानाथ, लामा तारानाथ।
याद करने का तरीका मैं बताती हूँ। देखिए लामा तारानाथ जो थे वो क्या है, जो चीज़ जहाँ पर पाते थे वो उसी का नाम उसी से रख देते थे, यानी कि जो जिस चीज़ को उन्होंने जिस क्षेत्र में पाया उसका नाम उन्होंने वही रख दिया, ठीक है। उनका कहने का मतलब जैसे कि मान लीजिए मोहन ने क्या किया, जैसे कि एग्जाम्पल मैं देती हूँ, मोहन ने क्या किया, सोहन का पेन चुरा लिया। सोहन का पेन, पेन किसका था, पेन किसका था, सोहन का था, लेकिन चुरा किसने लिया, मोहन, मोहन ने चुरा लिया। पेन किसने चुरा लिया, मोहन ने चुरा लिया। जब लामा तारानाथ ने, लामा तारानाथ ने सोहन का पेन मोहन के हाथ में देखा, यानी कि मोहन के पास देखा, तो उन्होंने उसका पेन किसको बता दिया, मोहन का ही बता दिया। यानी कि उन्होंने पूरी पड़ताल ना करके कि आखिर ये पेन किसका है ये ना जान करके सीधे जिसके पास मिला और उसी का बता दिया। तो उसी तरीके से आपको याद रखना है कि लामा तारानाथ जो थे, हालांकि थे, मतलब कहने का मतलब मेरा ये नहीं कि उनके मेरे व्यूज़ नहीं है, मैं याद करने की ट्रिक से बता रही हूँ, क्योंकि आप लोग बोलते हैं ट्रिक बता दिया करिए जिससे कि आपको चीज़ें याद रहें, ठीक है। तो लामा तारानाथ ने पाल शैली को पूर्वी क्षेत्र में देखा तो पूर्वी शैली नाम दे दिया। साथ में जो है यहाँ पर अपभ्रंश शैली को पश्चिमी क्षेत्र में देखा तो पश्चिमी शैली नाम दे दिया, और साथ में किसको अपने साथ लपेट लिया, आनंद कुमार स्वामी को भी लपेट लिया, यानी कि आनंद कुमार स्वामी को अपने ही मिला लिया, ठीक है। तो इस तरीके से याद कर सकते हैं, लामा तारानाथ और आनंद कुमार स्वामी ने किसका क्या कहा इसको है, पश्चिमी भारतीय शैली का, जबकि पाल शैली को क्या कहा, पूर्वी शैली का, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर मैं बात कर रही थी लामा तारानाथ और आनंद कुमार स्वामी ने पश्चिमी भारतीय शैली नाम दिया किसको, अपभ्रंश शैली को, और पूर्वी शैली नाम दिया लामा तारानाथ ने पाल शैली को। तो ये आपको याद रखना है। समझ में बात आई, पाल शैली को पूर्वी शैली किसने कहा, लामा तारानाथ ने कहा। अपभ्रंश शैली को पश्चिमी भारतीय शैली किसने कहा, लामा तारानाथ ने कहा, और साथ में किसको मिला लिया, यानी कि पश्चिमी भारतीय शैली के नाम में किसको मिला लिया, आनंद कुमार स्वामी को ही मिला लिया। समझ में बात है। अगर इस अगर चीज़ों को थोड़ा सा पिंच करके पढ़ेंगे, ठीक है, तब तो आपको एग्जाम तक याद रहेंगे, वरना आप कंफ्यूज हो सकते हैं किसने कौन सा नाम दिया, ठीक है। आगे हम बात करें Jain shaili. अब मैंने कहा कि अगर हम बात करें पाल शैली की, तो पाल शैली में मुख्य रूप से कौन सा धर्म आपको मैंने बताया था, बौद्ध धर्म। और बौद्ध धर्म में भी कौन सी शाखा मैंने बताई थी, महायान शाखा। कौन सी बताई थी, महायान शाखा। हीनयान महायान होता है, जिसे महायान मैंने आपको बताया था, जो महात्मा बुद्ध की मूर्ति बना के पूजा वगैरह करते हैं उनको महायान शाखा के माना जाता है, ठीक है। समझ में बात आई। तो पाल शैली किस धर्म से यहाँ पर हो जाएगी, बौद्ध धर्म से हो जाएगी। जबकि आपकी जो है ये अपभ्रंश शैली में कौन से आपको चित्र मिलते हैं, किस धर्म से रिलेटेड चित्र मिलते हैं, आपको जैन शैली के मिलते हैं। लेकिन ठीक है, बहुत से विद्वान ने इसी वजह से इसका नाम क्या दिया, जैन शैली नाम दिया। हालांकि स्टार्टिंग में इसको अपभ्रंश शैली ना नाम दे करके जैन शैली ही कहा जाता था, ठीक है। स्टार्टिंग में इसको जैन शैली ही कहा जाता था। ज़्यादातर विद्वान विद्वान जो थे वो जैन शैली के पक्ष में थे। लेकिन अब जैन शैली नाम रखना इसलिए यहाँ पर सही नहीं लगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिर्फ जैन शैली के जैन धर्म के चित्र नहीं मिलते हैं, इसके अलावा विष्णु धर्म से भी यहाँ पर चित्र आपको मिल जाते हैं। इसी वजह से इस शैली को जैन शैली नाम देना ज़्यादा सुटेबल नहीं लगा, ठीक है, इसीलिए इसका खंडन किया गया। उसी तरीके से सिर्फ गुजरात में इसका नहीं हुआ, ठीक है, इसलिए गुजराती शैली भी नहीं चीज़ें हो सकती हैं। इसी अलावा पश्चिमी भारतीय शैली भी कुछ लोगों ने इसका दिया। लेकिन सारी चीज़ों को मिला करके मतलब सारी चीज़ों को देख करके, सारी चीज़ों को समझ करके काफ़ी विद्वान ने इसका नाम क्या दिया, अपभ्रंश शैली दिया, यानी कि राय कृष्णदास ने इसका नाम क्या दिया, अपभ्रंश शैली दिया। और काफ़ी विद्वान इनके मत से, इनके व्यू से क्या है, सहमत थे। क्यों सहमत थे बताइए। अपभ्रंश का मतलब होता है गिरावट वाली चीज़, गिरावट, अगर गिरावट वाली चीज़ या गिरावट वाली वस्तु कह सकते हैं। तो जैसे कि हिंदी साहित्य में अपभ्रंश किसके लिए यूज़ हुआ है, हिंदी साहित्य में अपभ्रंश किसके यूज़ हुआ है। जब हिंदी साहित्य की बात करें, जब हिंदी साहित्य की गिरावट वाली, जब मतलब गिरावट आ जाती है हिंदी साहित्य में, तो उस चीज़ को क्या कहा गया था, अपभ्रंश नाम दिया गया था। तो इसी नाम को यहाँ पर इन लोगों ने क्या कर लिया, एडॉप्ट कर लिया, क्योंकि यहाँ पर भी चित्र आपको कैसे मिलते हैं, गिरावट वाले चित्र मिलते हैं। मैंने बताया था कि पहले जो चित्रकार थे वो क्या अजंता है, एलोरा है, इन बड़े बड़े क्षेत्रों में जो है काम करते थे। और फिर उनको अब जाहिर सी बात है हम लोग मध्यकाल में क्या पढ़ लें, पोथी की कला पढ़ लें। तो पोथी की कला कहने का सेंस मतलब कि चित्रकारों को बड़े धरातल से सीधे किस पे आना पड़ा, छोटे धरातल पे आना पड़ा, छोटे धरातल पे आना। जो इंसान बड़े घर में रह रहा हो, आलिशान बगल में रह रहा हो और उसको एक झोपड़पट्टी में दे दिया हो, झोपड़पट्टी में रहने को दे दिया हो, तो वो एडजस्ट करने में उसको थोड़ी सी शुरुआत में प्रॉब्लम होगी। तो उसी तरीके से यही हुआ कि चित्रकार जो बड़े धरातल पर बिल्कुल एल फैल से जो चीज़ें बनाते थे और उनको छोटी सी पोथी यानी कि यहाँ पर ताड़पत्र दे दिया गया या यहाँ पर छोटा कपड़ा दे दिया गया या यहाँ पर कागज़ दे दिया गया, तो उनको बनाने में क्या है काफ़ी दिक्कत आई। इसी वजह से उनके चित्रों में काफ़ी जो है हम कह सकते हैं फिनिशिंग नहीं थी। तो इसी वजह से इसका नाम ना दे करके, यानी कि ये सारे नाम दे ना दे करके इसको क्या नाम रखना ज़्यादा सुटेबल लगा, अपभ्रंश शैली लगा। समझ में बात आई? काफ़ी मैंने मेहनत समझाने में लगाई है इस चीज़ को, क्योंकि आपको याद भी करना है। मैं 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 क्लास लेने का मेरा मोटो सिर्फ यही होता है आपको चीज़ें याद हो जाएं, क्योंकि याद देखिए किताबों में सारी चीज़ें मिल जाती हैं। इस टॉपिक को अगर आप बुक में पढ़ेंगे, ठीक है, तो बहुत लंबा करके दिया है, बहुत घुमा करके दिया है, वो आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक है, जिस टॉपिक को अगर मैंने पढ़ा दिया तो उसमें आपको बुक में पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। जिस टॉपिक को मैंने नहीं पढ़ा तो वो तो आप बुक में पढ़ेंगे ही। ठीक है, तो मैं सिलेबस पूरा ही कंप्लीट कराने की कोशिश करूँगी। इसी चैनल से आप जुड़े रहिए। नाइन थर्टी पे आपकी क्लास आर्ट की होती है। ठीक है, आर्ट की क्लास आपकी नाइन थर्टी पे यहाँ पर होगी। क्लियर है? ओके, आगे हम देखते हैं, आगे चीज़ें यहाँ पर देखते हैं। अब देखिए उत्तर मध्यकाल के कला कला के अन्य नाम। उत्तर मध्यकाल को हम लोग देखते हैं। देखिए उत्तर मध्यकाल, पूर्व मध्यकाल, मैंने इनके मध्यकाल दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया था, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल। उत्तर मध्यकाल को और किस नाम से बुलाया जाता है? तो अगर हम भारतीय साहित्य की बात करें तो इस काल में क्या हुआ, प्राकृत भाषाओं की रचना बहुत ज़्यादा हुई, इस वजह से इसको प्राकृत भाषाओं की रचना का काल भी कहा जाता है। ठीक है, यानी कि हिंदी साहित्य की अगर बात करें, साहित्य की बात करें, ठीक है, तो भारतीय साहित्य में इस काल को प्राकृत भाषाओं की रचना का काल भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्राकृत भाषाओं की रचना बहुत ज़्यादा होने की वजह से इसको ये भी नाम दिया गया है। इस ठीक है, समझ में आ गई। चलिए इसको वीरगाथा काल, अपभ्रंश काल, चारण काल, अपभ्रंश काल, इन नामों से भी बुलाया जाता है। कि इसको उत्तर मध्यकाल की मैं बात करूँ, अपभ्रंश शैली में मत पहुंच जाइएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग।
हाँ, चीज़ें नोट डाउन करते रहा करिए, जो चीज़ें मैं अलग से बताती हूँ उसको नोट डाउन आप कर लिया करिए, ठीक है। अपभ्रंश शैली के सचित्र ग्रंथ, अब मैंने आपको बताया अपभ्रंश शैली में दो तरीके से आपको पोथियाँ मिल जाती हैं, एक तो आपकी ताड़पत्र वाली और दूसरी आपकी कागज़ वाली, ठीक है। एक तो आपकी ताड़पत्र वाली और दूसरी आपकी कागज़ वाली, दो तरीके की आपको पोथियाँ यहाँ पर चित्र आपको देखने को मिल जाते हैं। जब तक कागज़ का आविष्कार नहीं हुआ था, जब तक कागज़ का आविष्कार नहीं हुआ था तो यहाँ का जो लेखन कार्य, लेखन कार्य और प्लस चित्रण कार्य, ठीक है, किस पे होता था? पोथियों पे ही होता था। पोथी मतलब कौन सी पोथी? पोथियाँ मतलब किसकी तैयार की जाती थी? ताड़पत्र। ताड़पत्र पे ही काम होता था। ताड़पत्र पे चित्रकारी करने से पहले इसको क्या किया जाता था? तैयार किया जाता था, यानी कि उसको चित्रकारी और या लिखने के के काबिल बनाने के लिए उसको रेडी किया जाता था, ठीक है। उसमें फिनिशिंग लाई जाती थी, काफ़ी चीज़ें की जाती थी, आ, फ्रेम लगाया जाता था, सब सारी चीज़ें की जाती थी जिसको लंबे समय तक उसको आगे मतलब बरकरार रखा जाए। तो कहने का मेरा सेंस ये है, जब तक भारत में कागज़ का आविष्कार नहीं हुआ था उससे पहले लिखने वाला जो काम है वो किस पे होता था? ताड़पत्र पे ही होता था। लेखन भी होता था, बाद में चित्रकारी भी की जाने लगी। तो इसी तरीके से हम लोग यहाँ पर देखेंगे अपभ्रंश शैली में, इसमें दो पार्ट्स में, दो अपभ्रंश शैली के जो चित्रों को या पोथी चित्रों को दो पार्ट्स में कैटेगराइज्ड किया गया है। एक तो ताड़पत्री ग्रंथ हो जाएगा और दूसरा आपका हो जाएगा कागज़ वाले ग्रंथ हो जाएंगे। ताड़पत्री को क्या बोलते हैं? पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट्स बोलते हैं। इंग्लिश में पूछ लिया जाए तो इंग्लिश में भी याद रखिए, कभी कभी आपका हिंदी में नाम ना दे करके इंग्लिश में नाम आ जाता है। तो पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट्स को क्या बोलेंगे? ताड़पत्री ग्रंथ बोलेंगे। कागज वाले ग्रंथ को क्या बोलते हैं? पेपर मैन्युस्क्रिप्ट्स बोलते हैं, ठीक है। समझ में बात आई। अब सबसे पहले हम ताड़पत्र वाली विशेषता देखेंगे, उसके बाद हम लोग कागज वाली विशेषता देखेंगे, ठीक है। इसी इसी पूरे मतलब आज ही क्लास में सारी चीज़ें देख लेंगे, भले आपका वीडियो लंबा हो जाए तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। इन दोनों के अतिरिक्त अब देखिए यहाँ पर ताड़पत्र पे तो काम हुआ ही हुआ अपभ्रंश शैली में, कागज पे तो हुआ ही हुआ लास्ट में। इसके अलावा कपड़े पर भी काम हुआ है, पटरे पर भी काम हुआ, हाथी दांत पर भी काम हुआ और लिपटुआ स्क्रोल, ठीक है, यानी कि लिपटुआ स्क्रोल यानी कि उसको रोल बना करके रखा जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लिपटुआ घर्रा आ जाए, खर्रा आ जाए, इस तरीके से वर्ड आपके आ जाते हैं, क्योंकि अलग अलग उसमें हिंदी में थोड़ा सा आर्ट में अलग अलग आ जाता है, ठीक है। तो लिपटुआ खर्रा है, स्क्रोल है, घर्रा है, तो इस तरीके से वर्ड आए तो आपको किसको याद रखना है? अपभ्रंश शैली को ही याद रखना है, अपभ्रंश शैली को यहाँ पर याद रखना है। क्लियर? ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं ताड़पत्री ग्रंथों की यहाँ पर चित्रित ग्रंथ देखते हैं, इनकी विशेषता देखेंगे, ये सारी चीज़ें देखेंगे। भारत में कागज़ के आविष्कार से पहले ताड़पत्री का चित्रण का ये सब मैंने बता दिया। पहले क्या होता था, जो आपके ताड़पत्री जो ग्रंथ थे, ताड़पत्री जो ग्रंथ है, इसमें मैंने कहा लेखन भी काम होता था, ठीक है, लेखन भी काम होता था, इसके अलावा किसका चित्रण भी काम होता था। तो शुरुआत में लेखन और चित्रण काम करने के लिए एक ही इंसान होता था, एक ही व्यक्ति होता था, ठीक है। यानी कि स्टार्टिंग में जब जो है ग्रंथ बनाए जाते थे, यानी जब ग्रंथ तैयार किए जाते थे तो लेखन काम होता था। उसके बाद उन ग्रंथों को क्या है चित्र के साथ अलग अलग कॉपीज़ वगैरह तैयार की गई ना। तो इसी तरीके से लेखन और चित्रण कार्य पहले क्या करता था, एक ही व्यक्ति करता था। लेकिन बाद में जाहिर सी बात है जब टाइम बीतता है तो क्या है उसमें और थोड़ी सी दक्षता आ जाती है और काबिलियत आ जाती है तो लेखन कार्य क्या होता था अलग व्यक्ति करता था और चित्रण क्या क्या होता था अलग व्यक्ति करता था। जैसे कि प्रेजेंट टाइम की अगर बात करें तो कोई भी बुक होती है तो उसमें जो चित्र मिलते हैं तो ज़रूरी नहीं जिसने लिखा हो उसी के चित्र हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो लेखनकार और चित्रणकार अलग अलग लोगों ने करना शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि जो इंसान लेखन में अच्छा होगा तो ज़रूरी नहीं वो चित्रण में अच्छा हो, और जो इंसान चित्रण में अच्छा होगा वो ज़रूरी नहीं लेखन में अच्छा हो। तो इस वजह से और उसमें फिनिशिंग लाने के लिए और उसमें मतलब थोड़ा सा फाइन बनाने के लिए उसमें क्या है, चित्रण और लेखनकार अलग अलग लोगों ने भी प्रारंभ किया किसमें, अपभ्रंश शैली में। समझ में बात आई? लेकिन स्टार्टिंग में दोनों के क्या है, एक ही होते थे। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। चीज़ों को कंसेप्ट के साथ समझ रहे हैं, इस वजह से मैं सारी चीज़ें आपको बता रही हूँ। अगर चीज़ें समझ में आती हैं तो आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, फीडबैक ज़रूर दिया करिए, जिससे कि मुझे पता चल जाता है कि मुझे आ, किस डायरेक्शन में जाना है। ओके, हम बात करते हैं अपभ्रंश शैली में ताड़पत्री चित्र जो ग्रंथ हैं, मतलब जो ग्रंथ है कौन कौन से हैं। देखिए 1060 वाला जो ग्रंथ है, 1060 वाला जो ग्रंथ है, 1060 ईस्वी का जो ग्रंथ है कौन सा है नाम, देखिए बहुत डिफिकल्ट नाम दे रखा, अघर नियुक्ति, अघर नियुक्ति, ठीक है। तो अघर नियुक्ति आपका किस शैली का हो जाएगा, अपभ्रंश शैली का हो जाएगा। इसके अलावा 1100 ईस्वी का कौन सा, निशीथ चूड़ी, ठीक है, निशीथ चूड़ी ग्रंथ भी आपका है। ये कौन से ग्रंथ, सचित्र ग्रंथ हैं। सचित्र मतलब चित्र के साथ, ठीक है, यानी कि चित्र यानी कि लिखे तो हैं ही, साथ में उसमें चित्र भी आपको मिलते हैं, ठीक है। कहने का मतलब जो ग्रंथ लिखे गए हैं तो उनको कई कई बार चित्रित किया गया है। जैसे कल्पसूत्र है तो उसका कई बार चित्रण किया गया है, ठीक है, ऐसा नहीं कि एक ही बार हुआ है, ठीक है। तो उसी तरीके जैसे हम लोगों ने क्या कहते हैं प्रज्ञा पारमिता पढ़ी थी, तो प्रज्ञा पारमिता लिखी नागार्जुन ने है, लेकिन उसका चित्रण अलग अलग लोगों ने अलग अलग टाइम में बहुत ज़्यादा बार हुआ है, किसमें, पाल शैली में। यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं अपभ्रंश शैली पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो समझ में आया ये औघड़ नियुक्त किसका हो जाएगा, जो ग्रंथ है किसका हो जाएगा, या पोथी किसकी हो जाएगी, या निशी चूड़ी किसकी हो जाएगी, अपभ्रंश शैली की हो जाएगी। इसके अलावा बहुत से यहाँ पर ग्रंथ मिलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट जो है मैंने ग्रंथ यहाँ पर लिख रखे हैं जो आपके एग्जाम में अक्सर पूछ लिए जाते हैं। पहला हम देखेंगे यहाँ पर अन्य ताड़पत्री ग्रंथ यहाँ पर हैं, ठीक है। पहला हम देखेंगे महावीर चरित हो जाएगा, अंग सूत्र आपका अपभ्रंश शैली का हो जाएगा, नेमिनाथ चरित हो जाएगा, ये सब आपको याद करना है। त्रिषष्टि शलाका, एक दो बार पढ़ लेंगे चीजें आपको याद हो जाएंगी। त्रिषष्टि शलाका हो जाएगा। चौदहवीं शती का कल्पसूत्र, अब कल्पसूत्र आपका ताड़पत्री भी ग्रंथ है, कागज वाला ग्रंथ, पहला कागज पर चित्रित ग्रंथ वो आपका ताड़ कल्पसूत्र तो होगा ही होगा, लेकिन ऐसा नहीं है आपको यहाँ पर ताड़पत्री भी मिल जाएगा, तो आप कंफ्यूज ना होइएगा, ठीक है। चौदहवीं शती का जो कल्पसूत्र है हमें चौदहवीं दे दिया गया है, हालांकि अलग अलग टाइम में बहुत बार हुआ है, ठीक है। चौदहवीं शती का जो कल्पसूत्र है वो भी आपका क्या है, ताड़पत्री ग्रंथ है। फिर एक कथा रत्न सागर हो जाएगा, काल का चार भी हो जाएगा और भगवती सूत्र भी हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आप कल्प सूत्र में बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा प्रथम कागज़ का चित्रित ग्रंथ कौन सा है, तो वो आपका कल्पसूत्र ही होगा। अभी आगे हम लोग कागज़ वाले ग्रंथों में इसको पढ़ेंगे, इसलिए आपको मैं यहीं पर बता दूं जिसमें कि आप कंफ्यूज ना हो कि आप समझे कि कागज़ वाला भी बता रहे थे, अभी ताड़पत्र वाला कहाँ से आ गया। ओके, चलिए आगे हम देखते हैं ताड़पत्री ग्रंथ चित्रों की विशेषताएं। अब ताड़पत्र में जो चित्र मिले उसकी विशेषता थोड़ी सी अलग है और जो कागज़ पर चित्र मिले उसकी विशेषता थोड़ी अलग है, और ओवरऑल विशेषता है वो भी हम लोग लास्ट में देखेंगे, ठीक है, इसी वीडियो के लास्ट में देखेंगे।
अब देखिए ताड़पत्रों में मैंने कहा जैन धर्म, जैसे कि मैंने बताया था पाल शैली में क्या है आपको बौद्ध धर्म मिलता है, बौद्ध धर्म से संबंधित ज़्यादा चित्र मिल जाते हैं। उसी तरीके से पाल शैली में क्या है जैन धर्म से संबंधित ज़्यादा चित्र मिल जाते हैं, हालांकि आपको विष्णु धर्म से भी चित्र मिलते हैं आगे चल के। कंधे अत्यधिक क्या है चौड़े बनाए गए, यहाँ पर जो मानवाकृति बनी हुई है उनके कंधे क्या हैं, जो शोल्डर्स हैं वो बहुत ज़्यादा चौड़े बनाए गए और पेट क्या है वो बहुत ज़्यादा बेली को क्या है बहुत ज़्यादा पतला, कमज़ोर, दुबला पतला, मरिहल सा बनाया गया है, ठीक है, यानी कि जैसे कि उनको कोई बीमारी हो, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर चित्र मिलते हैं। आकृतियों में भीड़ भाड़ नहीं दिखाई गई, यानी कि ताड़पत्री ग्रंथों में तो भीड़ भाड़ नहीं दिखाई गई है, ठीक है, ओके। क्षितिज रेखा या वास्तु का अंकन नहीं मिलता है, ताड़पत्री ग्रंथों में क्षितिज रेखा और वास्तु का अंकन नहीं मिलता है, लेकिन कागज वाले में मिलता है कि नहीं मिलता है आगे हम लोग देखेंगे, क्योंकि क्लास को आप पूरी देखेंगे तभी चीज़ें समझ में आएंगी। इसके अलावा नीले कलर, स्वर्ण कलर, रजत, रजत मतलब चांदी वाले कलर, नीले कलर, स्वर्ण कलर, रजत रंगों का कम प्रयोग हुआ, यहाँ पर कम यूज हुआ है, ठीक है, यहाँ पर ना के बराबर यूज है किसमें, ताड़पत्री ग्रंथ में, कागज वाले ग्रंथ की मैं बात नहीं कर रही हूँ। आगे मैं देखूँ क्या है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं कागज़ वाले चित्रित ग्रंथ की बात करते हैं। अभी ताड़पत्र वाला सारा कंप्लीट, जितने पॉइंट्स पूछे जाते थे वो सारे मैंने यहाँ पर डिस्कस कर लिए। अगर अभी भी कोई पॉइंट बच जाता है तो मैं अभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसको लेके आऊँगी, जिसमें आपको पाल शैली, अपभ्रंश शैली से रिलेटेड सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलेंगे। जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर ऑब्जेक्टिव बन सकते हैं वो सारे मैं यहाँ पर लेके आऊँगी, ठीक है। तो नाइन थर्टी पे आप बिल्कुल तैयार रहिएगा। ओके, कागज़ वाले चित्रित ग्रंथ की हम बात करें तो कागज़ पर लिखी व चित्रित की गई प्रथम प्रमाणित पुस्तक। अब सबसे पहले तो यही आपको पॉइंट याद रखना है, एक मिनट, सबसे पहले आपको यही पॉइंट याद रखना, मैंने अभी बताया था कागज़ पर लिखी व चित्रित प्रथम पुस्तक अपभ्रंश शैली की कौन सी हो जाएगी, एक मिनट, कौन सी हो जाएगी, तो कल्प सूत्र हो जाएगी। जबकि पाल शैली की मैंने आपको बताया था ताड़पत्री वाला, पाल शैली की मैंने आपको कौन सा बताया था, प्रज्ञा पारमिता। यहाँ पर याद रखिएगा, दोनों कंफ्यूज ना होइएगा, प्रज्ञा पारमिता, ठीक है। थोड़ा सा मैं उसको रिलेट करके पढ़ा रही हूँ जिससे कि चीज़ें आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि पाल शैली आप पढ़ चुके हैं, रिलेट यहाँ पर कर सकते हैं ना। ओके, तो पाल शैली का जो है सबसे प्रथम ताड़पत्रीय सचित्र ग्रंथ कौन सा हो जाएगा, प्रज्ञा पारमिता हो जाएगा। जबकि अपभ्रंश शैली का कागज वाला ग्रंथ जो सचित्र हो यानी चित्र के साथ हो और प्रमाणित हो तो वो कौन सा हो जाएगा, कल्पसूत्र हो जाएगा। कौन सा, तेरह सौ अस्सी वाले कल्पसूत्र हो जाएगा। क्लियर। इससे पहले यानी काग कल्पसूत्र से पहले एक ध्वन्यालोक भी कागज़ पर लिखी गई थी पुस्तक जो ग्यारह सौ छप्पन की है, लेकिन ये जो जिस कागज़ पे लिखी गई थी, जिस कागज़ पर लिखी गई थी तो उसके कागज़ की यानी कि कागज़ की एक वैज्ञानिक लोग हैं जो भी हैं, जो विद्वान हैं, जो चीज़ हैं, तो कागज़ की एक कोई डेफिनेशन दी होगी कि कागज़ की कैटेगरी में किसको रखा जाएगा। जब ध्वन्यालोक की पुस्तक को या पोथी को या ग्रंथ को जब एनालाइज किया गया, उसके कागज़ को एनालाइज किया गया, तो उसके कागज़ को कागज़ की कैटेगरी में नहीं रखा गया। इस वजह से कल्पसूत्र को ही पहली प्रमाणित पुस्तक कहा जाता है कागज़ पर, ठीक है। यानी कागज़ पर लिखी प्लस चित्रित की गई पहली प्रमाणित पुस्तक कौन सी हो जाएगी, पोथी कौन सी हो जाएगी, ग्रंथ कौन सा हो जाएगा, कल्पसूत्र हो जाएगा, ना कि ध्वन्यालोक, ठीक है। तो दोनों ही पॉइंट आपको याद रखने, क्वेश्चन आपका घुमा के पूछ सकता है, ठीक है। तो ध्वन्यालोक आपकी ग्यारह सौ छप्पन की को कागज़ पर लिखी हुआ चित्रित प्रथम पुस्तक मानते, किंतु कागज़ की पूर्ण व्याख्या करने के पश्चात ध्वन्यालोक के कागज़ को पूर्ण रूप से कागज़ की संज्ञा नहीं दे सकते, इस वजह से यहाँ पर कल्पसूत्र में ही आपका यहाँ पर पॉइंट बन जाता है, ठीक है। कल्पसूत्र को ही यहाँ पर मान लिया गया, क्लियर है, ओके। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट हमारा पॉइंट, नेक्स्ट हमारे पॉइंट्स हैं, ठीक है। कागज़ वाले अन्य चित्र, मैंने यहाँ पर कल्पसूत्र बता दिया, ध्वन्यालोक बता दिया। इसके अलावा कौन कौन से कागज़ वाले सचित्र ग्रंथ आपको मिल जाते हैं जो आपके एग्जाम में पूछ लेते हैं कि ये पाल शैली से रिलेटेड है या अपभ्रंश शैली से रिलेटेड है। एक तो आपकी हो जाएगी सुपासना चर्यम, ठीक है, सुपासना चर्यम, लौर चंदा, बसंत विलास, बाल गोपाल स्तुति, ये सब किससे हो जाएंगे आपके पाल शैली, सॉरी अपभ्रंश शैली के कागज़ वाले ग्रंथ, अपभ्रंश शैली के कागज़ वाले ग्रंथ, कागज़ वाले ग्रंथ जितने इंपॉर्टेंट ग्रंथ हैं वो मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं। इसके अलावा आपको बहुत से ग्रंथ आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगे, जैसे कि पाल शैली में काफ़ी ग्रंथ है, उसी तरीके अपभ्रंश शैली में भी काफ़ी ग्रंथ है, लेकिन याद आपको वही करना जो आपसे एग्जाम में पूछे। एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं, इतना भी दिमाग नहीं होगा, ठीक है, इतना भी दिमाग नहीं होता है कि सारी चीज़ें आप बिल्कुल रट ले, बिल्कुल कंप्यूटर बन जाए, ऐसा नहीं। जो चीज़ें पूछी जाए वही करिए, वरना कंफ्यूज हो जाएंगे। ओके, इतना सब चीज़ समझ में आ गई। पहले इसको मैं डिलीट करती हूँ। ओके, आगे है कागज़ वाले ग्रंथ चित्रों की विशेषता। अभी मैंने देखा था ताड़पत्री ग्रंथों की विशेषता, अब देखेंगे कागज़ वाले चित्रों की विशेषता। उसमें देखा था चित्रों के पीछे वास्तु का अंकन किया गया, उसमें देखा था क्षितिज रेखा और वास्तु का अंकन नहीं किया गया था, यानी कि ताड़पत्री ग्रंथों में क्षितिज रेखा, ठीक है, क्षितिज रेखा और वास्तु, वास्तु का अंकन वहाँ पर नहीं मिलता था, ठीक है। जबकि आपको, जबकि आपको कागज़ वाले ग्रंथ में वास्तु का अंकन, चित्रों के पीछे वास्तु का अंकन यहाँ पर आपको मिल जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। वृक्ष तथा उपवन का अंकन यहाँ पर मिलता है, यानी कि यहाँ पर पेड़ पौधों बगीचों का भी अंकन यहाँ आपको मिल जाता है, किसमें, कागज़ वाले ग्रंथों में। आंखों के चेहरे के सीमा रेखा के अंदर, यानी कि उसमें मैंने बताया था शुरुआत में जो ताड़पत्री जो ग्रंथ है उसमें जो चित्र मिले हैं उसमें क्या थी, एक आंख क्या है, एक आंख क्या है चेहरे के बाहर निकली हुई दिखाई गई, जबकि कागज़ वाले ग्रंथों में आंखों के चेहरे की सीमा रेखा के अंदर ही दिखाया गया है, ठीक है। पीले के स्थान पर यहाँ पर किस रंग का यूज़ किया गया है, कागज़ वाले चित्रों में, अपभ्रंश शैली में कागज़ वाले चित्रों में पीले के स्थान पर स्वर्ण रंग यानी कि गोल्डन कलर्स का यूज़ किया गया है, जबकि लाल के स्थान पर नीले कलर का यूज़ किया गया है, ठीक है, जबकि लाल के स्थान पे नीले कलर का यहाँ पर आपको यूज़ मिलता है। समझ में आया?
ओके, समझ में आया? पीले के स्थान पर स्वर्ण रंग का और लाल के स्थान पर नीले रंग का यूज़ आपको कहाँ मिल जाता है? अपभ्रंश शैली के कागज़ वाले ग्रंथों में मिल जाता है। ओके, आगे हम बात करते हैं ओवरऑल अपभ्रंश शैली की विशेषता क्या है। अभी हम लोगों ने ताड़पत्री ग्रंथ की विशेषता देखी और कागज़ वाले चित्रों की विशेषता देखी, लेकिन ओवरऑल आपकी अपभ्रंश शैली की मेन विशेषताएं क्या है वो हम लोग देखेंगे। और ज़्यादा जैसे कि मैंने आपका कहा कि नाक जो है वो आपकी निकली हुई बनती है, आँख क्या है बाहर बनती है, और अंदर भी आपको बता दी, बाहर भी बता दी, लेकिन आपको ओवरऑल क्या चीज़ पढ़ के जानी है, क्या चीज़ आपके पूछ लें, आपको ताड़पत्र कागज़ वाला तो पूछेंगे नहीं, आपको इस तरीके से पूछ लेंगे अपभ्रंश शैली की क्या विशेषता है, इनमें से कौन सी विशेषता अपभ्रंश शैली से मैच खाती है, अपभ्रंश शैली से मैच नहीं खाती, इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लें, तब आप क्या करेंगे, ठीक है। तब तभी तो कंफ्यूजन क्रिएट होता है, क्योंकि वो भी चीज़ पढ़ी होती, वो भी चीज़ पढ़ी होती, सोचते हैं आप किस पर टिक करें। तो अब देखेंगे अपभ्रंश शैली की ओवरऑल विशेषताएं क्या है। चीज़ें समझ में आ रही हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। ओके, सबसे पहले हम यहाँ बात करते हैं अपभ्रंश शैली के चित्रों में जो मानवाकृति हैं, ठीक है, चेहरे कैसे सवा चश्मे, पाल शैली में भी मैंने आपको पाल शैली में भी चेहरे कैसे बने, सवा चश्मे बने हैं, उसी तरीके अपभ्रंश शैली में भी चेहरे ज़्यादातर सवा चश्मे मिलते हैं, ठीक है, ज़्यादातर की बात हो रही है, एक ही ढंग के बने हैं, ठीक है, एक ही ढंग के बने। इनकी नाक अनुपात से अधिक लंबी है, ठीक है, यहाँ पर भी नाक आपको अधिक लंबी मिल जाती है कि हालांकि आपको मैंने बताया ना कागज़ वाले और ताड़ पर दोनों में आपको मैं अलग अलग चीज़ें बताई ना, लेकिन ओवरऑल जो चीज़ है वो आपको याद रखनी है। इनकी नाक याद वो भी रखना है, लेकिन जब ज़्यादा अंदर का पूछेंगे तो अलग अलग चीज़ भी पूछ सकते हैं, जब ओवरऑल ऐसे पूछेंगे, ज़्यादा ऊपर ऊपर का पूछेंगे तो आपका ये वाला पूछ सकते हैं, ठीक है। इनकी नाक अनुपात में अधिक लंबी बनी हुई नुकीली नाक है, ठीक है, पतले गाल की सीमा रेखा से बाहर आगे निकली हुई है, ठीक है, यह है नुकीली तथा पतले गाल की सीमा रेखा से आगे निकली हुई बनाई गई है, ठीक है। नाक जो आपकी क्या है, मतलब मानवाकृति जो बनी हुई है उनकी नाक ऐसी निकली हुई बनाई गई है। आंखें भी कुछ नुकीली हैं, पास पास है, यानी कि आंखों को बहुत करीब करीब बनाया गया है, बहुत ज़्यादा करीब आंख भी नहीं अच्छी लगती और बहुत ज़्यादा दूर भी आंख नहीं अच्छी होती है, ठीक है। और बड़ी बड़ी परवल की फांक जैसी आँख, यानी कि एक्स्ट्रा क्या है, बड़ी आंख बना दी गई है, ठीक है, बड़ी आंख का यहाँ पर यूज़ किया गया है, ठीक है, ओके। आगे है आंखों की कटाक्ष रेखा दूर तक बढ़ी हुई है, जैसे कान तक के छू रही हूँ ना। पुतली बहुत ज़्यादा छोटी बनाई, यानी कि आंख बड़ी कर दी, आंख यहाँ पर बड़ी कर दी और पुतली यहाँ पर छोटी कर दी, ठीक है। तो जाहिर सी बात है क्या होगा, कैसे लग रही होगी आंख, आप इमेजिन करके देखिए ना। इन दो वक्रों के मध्य एक बिंदी सी लगा दी, सिर्फ एक बिंदी सी यहाँ पर पॉइंट आउट कर दी, सिर्फ एक बिंदी लगा दी, तो कैसी चीज़ें होंगी, तो समझ जाइए कैसी चीज़ें यहाँ पर होंगी। तो इसी तरीके से यहाँ पर आपको चीज़ें मिल जाती हैं, ठीक है। तो ऐसे बिंदी यहाँ पर लगा दी, बस हो गया काम ख़त्म। नेत्र भी चेहरे की सीमा रेखा से बाहर निकले, मैंने आपको बता दिया। पुतली की बनावट एवं सीमा रेखा से बाहर निकले रहने के कारण आंखों में उग्रता का भाव, ठीक है, जैसे कि उग्र हो, ठीक है, लड़ाई वाली हो, गुस्से वाली हो कह सकते हैं। इसी प्रकार हाथ की उंगलियों का रेखांकन कठोर, हाथ की उंगलियां, जैसे उंगलियां जो होती हैं बहुत ज़्यादा लय वाली होती हैं, इसमें क्या है थोड़ी सी बच, बच्चों वाली या बचकानी वाली, जैसे किसी बच्चे ने बनाया है तो क्या है रेखांकन बहुत ज़्यादा कठोर किया गया है। निर्बल है, अत्यधिक अलंकारिकता है, ठीक है, रूढ़िबद्ध है, ठीक है। पेट का भाग आगे निकला हुआ है, यानी कि पेट, यानी कि यहाँ के लोगों का क्या है पेट निकला हुआ है, यानी कि कह सकते हैं ज़्यादा जो है जंक फूड खाते होंगे, जंक फूड खाते होंगे, जंक नहीं जंक फूड खाते होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जंक फूड खाने वाले लोग होंगे, इसी वजह से उनका पेट जो है ज़्यादा निकला हुआ बनाया गया है, ठीक है। और कटी का भाग शीर्ण बनाया गया है। इस प्रकार मानवाकृति रुई के गुड्डे गुड़ियों, ठीक है, गुड्डों या गुजराती कठपुतलियों के समान लगती हैं। यहाँ के अगर मानवाकृति देखें तो वो कठपुतलियों पपेट की तरह लगती हैं, ठीक है। पपेट आपको क्या कहते हैं, पपेट इंग्लिश में बोलते हैं, कठपुतली को बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ के जब मानवाकृति को देखते हैं तो ऐसा लगता है कपड़े की, ठीक है, ऐसा लगता है कपड़े की या रुई की बनाई हुई हो, ठीक है, कपड़े की या रुई के कठपुतलियों के समान किस शैली की विशेषता है, तो आपकी कौन सी हो जाएगी, अपभ्रंश शैली आपको यहाँ पर याद रखनी है। समझ में बात आई? इस तरीके से हम लोगों ने अपभ्रंश शैली के यहाँ पर ये पॉइंट्स यहाँ पर देखे। आगे हम लोग देखते हैं क्या है, एक मिनट इसको इरेज कर लेते हैं। हम्म, आगे हम लोग देखेंगे आगे के पॉइंट्स की क्या क्या और विशेषताएं हो सकती हैं। प्रकृति का आलेखन आलंकारिक रूप से हुआ है, आलेखन आलंकारिक रूप से हुआ है, ठीक है। पशु पक्षी ऐसे लगते हैं मानो कपड़े के बने हुए, यानी कि यहाँ पर मानवाकृति तो कपड़े वाली है ही, उसके अलावा पशु पक्षियों को भी यहाँ पर कपड़े नुमा बना दिया, अतः प्राकृतिक स्वाभाविकता नष्ट हो गई है। जैसे कि जो रियल में पक्षी होते हैं, पशु पक्षी होते हैं, उनको रियलिटी से बिल्कुल परे कर दिया है, यानी कि वो देखने में ही लग रहा है किसी बच, बच्चों वाले गुड्डे गुड़ियों की तरह बना दिया गया है। अपभ्रंश शैली के चित्रों में अधिकांश चमकदार, यानी कि बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर का यूज़ हुआ है, उष्ण रंगों का प्रयोग किया गया है, ठीक है। चमकदार और उष्ण रंगों का प्रयोग किसमें किया गया है, अपभ्रंश शैली में किया गया है, ठीक है, ओके। इसके अलावा लाल है, नीला है, श्वेत है, श्वेत मतलब सफ़ेद, ठीक है, फाख्ताई है, पीले रंग प्रमुखता से लाए गए हैं। तो प्रमुख रूप से लाल, नीला, सफ़ेद और क्या है, फाख्ताई रंगों का यूज अपभ्रंश शैली में किया गया है। पृष्ठभूमि में बहुधा लाल रंग को सपाट रूप से भरा गया है, यानी कि लाल रंग से बिल्कुल प्लेन उसको क्या है, वॉश किया गया है, वॉश मतलब कलर लगाया गया है। तीर्थंकरों के अनेक रूपों में भिन्न भिन्न प्रकार के रंगों का प्रयोग, यानी कि जैसे कि 24 तीर्थंकर है आपके जैन धर्म में, जैन धर्म में कितने तीर्थंकर हैं, तो 24 तीर्थंकर हैं, जो पहले कौन से ऋषभदेव और आखिरी कौन से हैं, महावीर स्वामी हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर जो यहाँ पर यहाँ पर ऋषभ देव है, यहाँ पर नाथ नहीं है, ठीक है, ऋषभ देव। तो यहाँ पर पहले तीर्थंकर कौन से हो जाएंगे जैन धर्म के, ऋषभ देव, और जो आखिरी कौन से हो जाएंगे, महावीर स्वामी जी हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कहा गया, महावीर की आकृति में यहाँ पर कहा गया तीर्थंकर के अनेक रूप में भिन्न भिन्न प्रकार के रंगों का यूज किया गया, ठीक है। तो जो भी तीर्थंकर के जो चित्र बने हैं तो उसमें कई रंगों का यूज किया गया है, जिसमें हम देखेंगे महावीर की आकृति में क्या है, पीले का बनाया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अपभ्रंश शैली में महावीर स्वामी की आकृति किस रंग में बनाई गई है, किस रंग की उसमें प्रधानता है, तो वहां पर आ सकता है पीला, तो आपको पीला ही टिक करना है। पार्श्वनाथ की आकृति में नीले कलर का यूज किया गया है, नेमिनाथ की आकृति में काले कलर का यूज किया गया है, जबकि ऋषभ देव की, यहाँ पर ऋषभ देव है, नाथ नहीं, ऋषभ देव की आकृति में स्वर्णिम वर्ण का प्रयोग किया गया है, ठीक है। स्वर्णिम मतलब गोल्डन कलर्स का यूज किया गया है। वर्ण मतलब कलर, यहाँ पर जाति से मतलब नहीं है, वर्ण का मतलब कलर भी होता है, आपको अच्छे से पता है, ठीक है। तो समझ में बात आई। तो महावीर स्वामी फिर से यहाँ पर चीज़ें देख लेते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉइंट है। तो महावीर स्वामी को क्या है, पीले रंग का, पार्श्वनाथ को नीले रंग का, नेमिनाथ को काला यहाँ पर, ऋषभदेव को यहाँ पर स्वर्णिम वर्ण का बनाया गया है, किसमें, पाल सॉरी अपभ्रंश शैली में। क्लियर, ओके। नेक्स्ट हमारा है, हाँ नेक्स्ट हमारा है लास्ट यहाँ पर है, लास्ट यहाँ पर हम लोग विशेषताएं देख रहे हैं, बने रहिए। रेखाएं कैसे वर्त वर्तुलाकार के स्थान पर कोणीय है, मैंने बताया यहाँ पर रेखाएं जो है लयात्मक ना होकर के, उसमें घुमाव ना होकर के कोणीयता वाले यहाँ पर रेखाएं उत्पन्न की गई हैं या बनाई गई हैं। सीमा रेखा काली स्याही से बनाई गई है, अभी मैंने बताया यहाँ पर रेड कलर को सपाट मतलब रंगों में भरा गया यहाँ पर था, ठीक है। और जो रेखाएं जो बनाई गई, जो सीमा रेखा मतलब आउटलाइन, जैसे कि कोई चित्र बनाते हैं ना तो उसकी आउटलाइन भी तो कोई चित्रकार करते हैं ना, तो उसकी जो आउटलाइन जो है सीमा रेखा जो है वो किस कलर की बनाई गई, ब्लैक कलर की बनाई गई है, ठीक है। तो ब्लैक कलर की यहाँ पर सीमा रेखा आपको यहाँ पर मिल जाती है, B L A C K, okay. जिनमें लोच का अभाव है, ठीक है। प्रत्येक स्थान पर रेखाएं एक, ठीक है, प्रत्येक स्थान पर जो रेखाएं हैं एक सी मोटाई वाली हैं, ठीक है। रेखाएं वो क्या है, एक जैसी, जैसे कि कहीं पर रेखा पतली होनी चाहिए, कहीं पर रेखा मोटी होनी चाहिए, तो इस तरीके की चीज़ें ना होकर के ज़्यादा क्या तर क्या है, एक सी मोटाई वाली ही बना दी गई है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है एक जो चित्रकार होता है उसको पता होता है कहाँ पर घुमाना है, कहाँ पर आ, कलर भड़कीले लगाने, कहाँ पर थोड़े सादे लगाने, कोई आपको प्रसन्न चित्र दिखाना है तो आपको वहाँ पर चित्र जैसे भड़कीले लगाने होते हैं, किसी को आपको सैड दिखाना है तो वहाँ पर सीधे कलर डल वाले लगाने होते हैं, ठीक है। दूर की चीज़ दिखानी तो छोटी बनाई जाती है, पास की चीज़ बनाई जाती बनाई जाती तो थोड़े से बड़ी बनाई जाती हैं। तो इस तरीके से सामंजस्य बिठा करके चित्रकार काम करता है। लेकिन यहाँ पर सामंजस्य की क्या है, धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। अपभ्रंश शैली के चित्र स्वर्ण के प्रयोग के कारण सुंदर दिखाई देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर गोल्डन कलर का यूज हुआ ओवरऑल अपभ्रंश शैली की बात करें, हालांकि बहुत से कलर का यूज हुआ है, तो लेकिन यहाँ पर आपको याद रखना अपभ्रंश शैली के चित्र स्वर्ण के प्रयोग के कारण बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखाई देते हैं। रंग योजना भी कहीं कहीं आकर्षक है, यानी कि ये अपभ्रंश जो शैली यानी कि अपभ्रंश होने के बावजूद भी उसमें कुछ तो आकर्षण होगा, तभी तो हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं। हालांकि बताया मैंने गुड्डे गुड़िया अनुमान, लेकिन फिर भी इसमें कुछ ना कुछ आकर्षण होगा। मैंने बताया भी आगे चल के राजस्थान में यही एक प्रकार एक इसकी विशेषता बन जाती है ना। तो जाहिर सी बात है कि जब वो एक ही चीज़ जब ज़्यादा होने लगती है ना तो एक इसी स्थान के लिए एक विशेष शैली के रूप में पनप जाती है। तो इस तरीके से हम याद कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्वर्ण के प्रयोग के कारण सुंदर दिखाई देते हैं। रंग योजना भी कहीं कहीं आकर्षक लगती है, कहीं कहीं पे तो लगता है हाँ चलो अच्छा है, ठीक है। जैसे कभी कभी नहीं होता है रैंडमली कोई चीज़ बना दो तो वो एकदम से अच्छी बन जाती है, वैसे बहुत मेहनत से बनाओ तो चीज़ें नहीं होती, और एकदम से कोई चीज़ ऐसे कर दो, जैसे खाना ही है, कभी कभी बिना मन से बनाओ तब भी खाना अच्छा बन जाता है, कभी कभी बहुत मन से बनाओ तब बहुत अच्छा नहीं बनता है, कभी कभी ऐसा होता है। हालांकि मन से बनाओगे तो अच्छा ही बनेगा।
ओके, मुद्रण में अकरण होते हुए भी गति प्रदर्शित, यानी कि यहाँ के मैंने बताया जो जो आपके अंग प्रदर्शन, जो अंग का जो है प्रदर्शन किया गया है, जो अंग जो बनाए गए, अंग प्रत्यंग बनाए गए हैं, जकड़े होने के बावजूद, अकड़नुमा होने के बावजूद, कोणीयता कोणीय होने के बावजूद भी फिर भी उसमें गति का प्रदर्शन होता है, जैसे कि वो चलने वाली हो, इस तरीके से यूज़ होता है। किसने कहा है? डॉक्टर मोतीचंद ने भी उपयुक्त दी गई विशेषताओं से अपनी सहमति दी, यानी कि ये जो विशेषताएं जो मैंने ऊपर बताई हैं, ये सारी विशेषता से कौन एग्री करता है? डॉक्टर मोतीचंद यहाँ पर एग्री करते हैं, यानी कि डॉक्टर मोतीचंद के हिसाब से ये सारी विशेषताएं अपभ्रंश शैली की यहाँ पर सटीक बैठती हैं। समझ में बात आई? तो इतनी चीज़ें हम लोगों ने अपभ्रंश शैली में यहाँ पर पढ़ ली। जितनी भी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ी हैं, सारी ही चीज़ें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हम लोगों ने पाल शैली को दो पार्ट में पढ़ा और अपभ्रंश शैली को यहाँ पर कंप्लीट कर लिया। इसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की सीरीज में लाऊंगी, उसको भी देखिएगा, और इसके बाद पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो सभी को जय हिंद, जय Bharat. Thank you so much for watching my video. अगर चीज़ें अच्छी लगी तो भाई लाइक करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें। जितने भी आप सोशल प्लेटफॉर्म में जुड़े हुए तो आप शेयर कर दिया करिए, ठीक है, क्योंकि मैं इतने ज़्यादा सोशल प्लेटफॉर्म से बहुत ज़्यादा मैं नहीं जुड़ी हूँ। आप लोग अगर चलाते हैं, फेसबुक है या इंस्टा वगैरह चलाते हैं तो उस पर शेयर कर दिया करिए, ठीक है। चलिए, सभी को थैंक यू सो मच और सभी को जय हिंद, जय भारत।